मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ sahjan ka bhurta की recipe शेयर करूंगी। sahjankabhurta कह लीजिए या फिर इसे sahjankichutney कह लीजिए। बहुत ही हेल्दी, यमी और डिलीशियस सी recipe है। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसे आप 10 दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस और हेल्दी recipe है। तो आइए देखते हैं इस आसान और हेल्दी recipe को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और इसे कैसे बनाते हैं। sahjankabhurta बनाने के लिए मैंने 5 सहजन लिए हैं। ये stick के फॉर्म में आता है, इसे drumstick भी कहते हैं। थोड़े से मोटे सहजन लेने हैं जिसमें पल्प की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। देखिए इस तरह से ये stick के फॉर्म में आता है और इसे मैंने दोनों साइड से इसको कट कर लीजिए, वॉश कर लीजिए और इस तरह से टुकड़ों में कट कर लीजिए। तो मैं तो इसे बॉयल करके इसका भुर्ता बनाऊंगी, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे भून कर भी इसका भुर्ता बना सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट देता है। तो इसे, अ, जैसे हम बैंगन को भूनते हैं Oil लगाकर गैस पर डायरेक्ट रख के, उसी तरह से इस पे भी आप मस्टर्ड Oil लगाकर आप इसे डायरेक्ट गैस पे रखकर भी भून सकते हैं। Stick काफ़ी बड़ी होती है तो आप इसे टुकड़ों में कट करके भी भून सकते हैं। अगर चूल्हा हो तो चूल्हे पे ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से भुन जाते हैं, बहुत ही डिलीशियस लगते हैं। तो मैं इसे बॉयल करूँगी। तो मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, उसमें सारे टुकड़ों को अरेंज कर लिया है। इसमें पानी, पानी की क्वांटिटी बहुत ही ज़्यादा कम होती है, तो मैं इसमें 1/4 cup पानी डालूंगी, 4 tbsp के बराबर। बहुत ही कम पानी डालिएगा, पानी ज़्यादा नहीं डालना है। 1/4 tsp मैंने इसमें नमक ऐड किया है। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम, अ, कुकर की लिड लगाकर इसे हम हाई फ्लेम पर 2 सीटी आने देंगे। 2 सीटी में बहुत ही अच्छी तरह से ये गल जाता है। आप अपने प्रेशर कुकर के हिसाब से गला लीजिएगा। उसके बाद गैस की फ्लेम ऑफ करके हम इसका प्रेशर अपने आप रिलीज़ होने देंगे, कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। तो हम इसे 2 सीटी आने तक कुक कर लेते हैं। तो देखिए 2 सीटी आने के बाद मैंने गैस के, अ, ऑफ कर दी थी और कुकर का प्रेशर अपने आप रिलीज़ होने दिया था। और ये देखिए हमारे सहजन अच्छी तरह से कुक हो गए हैं, गल गए हैं। अब हम इन्हें एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर आने तक ठंडा कर लेंगे, जिससे हम इसको जब टच करें तो ये ज़्यादा गर्म ना लगे। तो इसको हम रख देते हैं, रूम टेम्परेचर पर आने तक ठंडा कर लेते हैं। तो देखिए हमारे सहजन ठंडे हो गए हैं और रूम टेम्परेचर पर आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सिंग बोल लेंगे और इसको जो सहजन को है बीच से तोड़ लेंगे और इसके अंदर का जितना भी पल्प है स्पून की हेल्प से या फिर चाकू की हेल्प से आप इसको निकाल लीजिए और एक बोल में इकट्ठा कर लेंगे। जितना भी पल्प है उतना निकाल लेना है, बहुत ही ईजिली ये निकल जाता है। और ये जो, अ, stick बची है हमारे पास, छिलका इसका बचा है, उसको डिस्कार्ड कर देंगे। तो इस तरह से जैसे, अ, भून कर भी अगर आप ले रहे हैं तो इसी तरह से ही पल्प सारे निकाल लीजिएगा। और हम इसी तरह से पूरे जितने भी ये सहजन को मैंने बॉयल किया है इसके पल्प निकाल लेंगे और इसे एक बोल में इकट्ठा कर लेंगे।
तो देखिए इस तरह से मैंने पल्प निकाल लिया है इसका और इसी तरह से जितने भी सहजन हमारे पास बॉईल करके रखे हैं सभी का मैंने पल्प निकाल लिया है। और अब जो थोड़ा सा पानी बचा है इसमें टू टेबल स्पून के बराबर, वो हम इसी पल्प में डाल देंगे। इसीलिए पानी की क्वांटिटी कम रखनी पड़ती है। और अब हम जो है इसको एक ग्राइंडर में डालकर इसको हम पीस लेंगे। इसमें थोड़े थोड़े से मोटे मोटे जो बीज होते हैं वो पिस जाते हैं तो खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं ये भुर्ते भुर्ते में। तो हम इसको ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे। पानी की इसमें नहीं मिलाएंगे, बस इसको हम इस तरह से पेस्ट बना लेना है इसका। तो देखिए मैंने इसको पीस कर इसका पेस्ट बना लिया है और अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम इसे बोल में ट्रांसफ़र करने के बाद साइड में रख देंगे और अब हम अपने भुर्ते के तड़के की तैयारी करेंगे। तो देखिए मैंने सारे पल्प को एक बोल में डाल दिया है, इसे हम साइड में रख देते हैं और अपना भुर्ता बनाने की तैयारी करते हैं। भुर्ता बनाने के लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है, उसमें जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो उसमें थ्री टेबल स्पून मैंने मस्टर्ड Oil डाला है। आप जो भी Oil खाते हैं डाल सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, टू पिंच हींग ऐड कर देंगे, दस से बारह करी पत्ता को मैंने बारीक कट करके डाला है। करी पत्ता ज़रूर डालिएगा, बहुत ही टेस्ट अच्छा टेस्ट आता है इसका। एक बड़ी प्याज को मैंने ऑमलेट के प्याज की तरह कट करके डाला है। अब हम इसको भून लेंगे हाई फ्लेम पर। प्याज को हमें लाल या ब्राउन नहीं करना है, बस सॉफ्ट होने तक ही, हल्का पिंक कलर आने तक ही हमें इसे भूनना है। तो देखिए हमारी प्याज हल्की सी सॉफ्ट हो गई है और अब हम इसे वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। आप लहसुन को बारीक कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने पेस्ट डाला है। लहसुन का कच्चापन ख़त्म होने तक हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। तो हमारा लहसुन भी भुनकर तैयार हो गया है। अब दो medium size के टमाटर को मैंने क्रशर में क्रश कर लिया था, आप बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। अब टमाटर को हमने डाल दिया, इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें वन फोर टी स्पून नमक ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा, क्योंकि बॉयल करने में भी नमक ऐड किया था। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर ऐड किया है, हाफ टी स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर ऐड किया है। इन सारी चीज़ों को हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेंगे। जब तक सारे मसाले और टमाटर अच्छे से भून नहीं जाते हैं तब तक के लिए हम इसे भून लेंगे। मैंने Oil की क्वांटिटी बहुत ही कम रखी है, आप ज़्यादा रखना चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं। आप देखिए सारे मसाले टमाटर के साथ अच्छी तरह से भुन गए हैं, अच्छे से सारे मसालों से अच्छी सी खुशबू आ रही है और मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें इमली का पल्प ऐड करेंगे। तो मैंने इमली को भिगो के रख दिया था, उसके बाद मैंने उसे मैश करके उसका पल्प निकाल लिया है। तो वन टीस्पून के बराबर इसमें इमली का पल्प ऐड करेंगे। आपके पास इमली का पल्प नहीं है तो आप आमचूर पाउडर वन टीस्पून ऐड कर दिए या वन टीस्पून नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। इमली के पल्प से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपको ज़्यादा खटास पसंद है तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको खटास नहीं पसंद है भुर्ता में तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब सहजन जो मैंने पीस कर रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे। अच्छे से हमें इसे भून लेना है।
सहजन के पल्प के साथ भी। तो देखिए मैंने इसको भी अच्छी तरह से भून लिया है पल्प के साथ। अब हम इसे कवर कर देंगे, दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करेंगे। हमारा सहजन बॉयल है, कुकड है, बस हमें थोड़ी देर के लिए इसे कुक करना है जिससे ये मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो दो से तीन मिनट कुक करने के बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया और इसमें मैंने हरी धनिया डाल दी। हरी धनिया खूब सारी डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ज़रूर से धनिया ज़रूर से डालिएगा। धनिया डालकर इसको मिक्स कर देना है और गैस की फ्लेम ऑफ करके हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही डिलीशियस, यमी, हेल्दी हमारा sahjan ka bhurta बनकर तैयार हो गया है। देखिए मेरा डिलीशियस और यमी और हेल्दी sahjankabhurta बनकर तैयार हो गया है। राइस के साथ सर्व करिए, रोटी के साथ सर्व करिए। इसे आप 10 दिनों के लिए फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं इसे स्टोर करके रख लेती हूँ ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर। तो ये बहुत ही डिलीशियस और यमी और हेल्दी recipe है। मेरी recipe पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, इसे अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर करिए और मेरे चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you so much for watching my video.